Hello everyone, welcome To Padhliya। पिछले लेक्चर में हमने Soil की फेज रिलेशनशिप से रिलेटेड कई सारी बातें करी। हमने कुछ प्रॉपर्टीज देखी Soil की, उन प्रॉपर्टीज को आपस में कोरिलेट करके कुछ रिलेशनशिप्स डेवलप किए, उससे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल्स को सॉल्व किया था। एंड then उसके बाद हमने Soil की कुछ प्रॉपर्टीज जैसे bulk unit weight, specific gravity और वाटर कंटेंट को फील्ड पे या लेबोरेटरी में कैसे कैलकुलेट किया जाता है वो भी देखा था। और फिर फाइनली हमने एक कंसेप्ट पे और बात की थी कि सॉलिड्स का वेट और सॉलिड्स का वॉल्यूम कभी भी चेंज नहीं होता है फॉर अ गिवन Soil. अब इसी के आगे कंटिन्यूएशन में हम बात करेंगे इस लेक्चर में Index Properties के बारे में। फेज रिलेशन और Index Property एक ही टॉपिक है, लेकिन क्योंकि ये बहुत बड़ा सा टॉपिक है इसलिए हम इसको दो अलग-अलग पार्ट में पढ़ते हैं। तो पहला पार्ट हमने फेज रिलेशनशिप खत्म कर लिया था और अब हम बात करेंगे एक और टॉपिक की, उसी के आगे के एक और टॉपिक की, that is the Index Properties of the Soil. अब ये Index Properties का मतलब क्या होता है? देखिए, नाम से कहीं ना कहीं ये तो समझ में आ रहा है कि ये प्रॉपर्टीज ही है। भाई, Index Properties मतलब कहीं ना कहीं प्रॉपर्टीज ही है। उसके आगे एक शब्द लिखा हुआ है इंडेक्स। आप थोड़ा सा सोचिए, कोई सी भी टेक्स्ट बुक जब आप खरीदते हो, कोई सी भी बुक होती है, उस बुक का सबसे पहला पेज होता है इंडेक्स का। उस इंडेक्स पेज को देख के आपको उस बुक के अंदर किस पेज पर कौन सा डेटा या कौन सी इंफॉर्मेशन या कौन सा कंसेप्ट या कौन सा टॉपिक लिखा हुआ है वो पता चलता है। इंडेक्स का मतलब तो यही होता है ना, किताब में, कित-, बुक्स में जो इंडेक्स वाला पेज होता है, पहला पेज, उसमें टॉपिक का नाम और वो टॉपिक किस पेज पर आपको मिलेगा वो बताता है इंडेक्स। तो मतलब कहीं ना कहीं उस बुक के बारे में इंफॉर्मेशन देता है इंडेक्स। ठीक उसी प्रकार ये जो Index Properties होती हैं, ये Soil की ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जिनको यूज करके या जिनके बेस पर मैं Soil को अलग-अलग कैटेगरी में क्लासिफाई कर पाऊंगा। ऐसी प्रॉपर्टीज जिनके बेस पर या फिर जिनको यूज करके मैं Soil को अलग-अलग कैटेगरी में क्लासिफाई कर पाऊंगा, उन सारी प्रॉपर्टीज को मैं Index Properties कहता हूं। तो यहां जरा इसका डेफिनेशन हम लिखते हैं कि Index Properties जो है, these are basically the properties which are used to classify the soil. Properties which are used to classify the soil. Soil को क्लासिफाई करने के लिए जिन प्रॉपर्टीज की जरूरत पड़ती है उन प्रॉपर्टीज को Index Properties का नाम दिया जाता है।
अब ये Index Properties होती कौन-कौन सी हैं, ऐसी कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज है जिनको यूज करके मैं आगे जाकर, क्योंकि आगे हम Soil क्लासिफिकेशन भी पढ़ने वाले हैं, तो जब हम Soil क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे तो भाई किसी भी चीज को क्लासिफाई करना है अगर दुनिया में, Soil को तो आप साइड में करिए, दुनिया में किसी भी चीज को अगर क्लासिफाई करना है तो क्लासिफिकेशन किस चीज पर बेस्ड होता है? भाई आपके घर में भी दो अलग-अलग बॉडी हैं, कोई अलग-अलग मटेरियल्स हैं, तो उनको आप अलग-अलग कैटेगरी में क्लासिफाई कर रहे हो किस बेस पर? उसके यूज के बेस पर, उसके नेचर के बेस पर, उसके बिहेवियर के बेस पर। यही तो बेस होता है क्लासिफिकेशन का किसी भी चीज को। इसको अगर मैं पेन कह रहा हूं तो इसको पेन क्यों कह रहा हूं? क्योंकि इसका यूज है टू राइट द थिंग्स, लिखने का काम आता है, इसलिए ये पेन की कैटेगरी में आएगा। तो किसी भी चीज को क्लासिफाई करना अगर हमको है तो क्लासिफिकेशन कहीं ना कहीं बेस्ड होता है उस मटेरियल की प्रॉपर्टीज पर, या उस मटेरियल के यूज पर, या फिर उस मटेरियल के बिहेवियर पर। तो हम कौन-कौन सी ऐसी प्रॉपर्टीज हैं जिसके बेस पर हम आगे जाके Soil को क्लासिफाई करने वाले हैं, उन सारी प्रॉपर्टीज को मैं Index Properties की कैटेगरी में इंक्लूड करता हूं। तो सवाल सबसे पहला यह उठता है कि ऐसी कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज हैं जिसको मैं Index Properties का नाम दे सकता हूं। तो ध्यान दीजिएगा कि ये जो Index Properties होती हैं आपकी, Index Properties को मैं दो कैटेगरी में क्लासिफाई करता हूं। Index Properties जो आपकी है they are actually classified in two categories. पहली प्रॉपर्टी जो आपको मिलेगी यहां पर, that is known as soil grain properties, और दूसरी कैटेगरी जो आपको मिलेगी that is known as soil aggregate properties. तो कोई भी आपसे पूछे कि Index Properties कितने टाइप की होती हैं, तो आप बोलेंगे Index Properties दो प्रकार की होती हैं। पहली होती है आपकी Soil ग्रेन प्रॉपर्टीज और दूसरी होती है आपकी Soil एग्रीगेट प्रॉपर्टीज। अब समझिए जरा इसको कि ये Soil ग्रेन प्रॉपर्टीज का क्या मतलब है और Soil एग्रीगेट प्रॉपर्टीज का क्या मतलब है। तो ध्यान से सुनिएगा, बहुत छोटी सी डेफिनेशन है इसकी। ग्रेन का मतलब होता है पार्टिकल। ग्रेन जो टर्म यहां पर लिखा हुआ है, ग्रेन का मतलब होता है पार्टिकल। तो एक सिंगल Soil का पार्टिकल जो आपके पास है, मैं पूरे Soil मास की बात नहीं कर रहा हूं, मैं उस पूरे Soil मास में से एक सिंगल पार्टिकल की बात कर रहा हूं। उस एक सिंगल पार्टिकल की जो भी प्रॉपर्टीज होंगी उनको मैं Soil ग्रेन प्रॉपर्टीज में इंक्लूड करूंगा।
और Soil aggregate property, पूरा का पूरा Soil मास जिसमें सॉलिड पार्टिकल्स भी होंगे, वॉइड्स के अंदर में हवा पानी भी होगा, जो पूरा का पूरा Soil मास है उस पूरे Soil मास की जो प्रॉपर्टीज होंगी उसको मैं Soil aggregate properties में इंक्लूड करूंगा। Grain properties, these are the properties of a single particle. एक Soil के सिंगल पार्टिकल की प्रॉपर्टी को मैं Soil ग्रेन प्रॉपर्टी कहूंगा और पूरे के पूरे Soil मास की जो प्रॉपर्टीज होंगी उसको मैं Soil aggregate properties कहूंगा। तो देखते हैं जरा ग्रेन प्रॉपर्टीज कौन सी होती हैं और एग्रीगेट प्रॉपर्टीज कौन सी होती है। एक लिस्ट तैयार कर लेते हैं और उसके बाद <coughs> उस लिस्ट को, उस लिस्ट में से एक एक करके सारी प्रॉपर्टीज को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो जरा बात करते हैं Soil ग्रेन प्रॉपर्टीज की। सबसे पहले लेता हूं मैं Soil ग्रेन प्रॉपर्टीज। क्या होती है Soil ग्रेन प्रॉपर्टीज? तो आप कहेंगे Soil ग्रेन प्रॉपर्टीज एक सिंगल पार्टिकल की प्रॉपर्टी होती है, तो it is the property of a soil particle, properties of a soil particle. पूरे Soil मास की प्रॉपर्टी नहीं बात कर रहा हूं मैं यहां पर, एक सिंगल पार्टिकल आपके पास है, उस एक सिंगल पार्टिकल की जो प्रॉपर्टीज होंगी वो Soil ग्रेन प्रॉपर्टीज होंगी। अब जरा खुद सोच के देखिए आप, एक सिंगल पार्टिकल की क्या-क्या पता कर सकते हो आप। एक सिंगल पार्टिकल आपके पास है, उस एक सिंगल पार्टिकल के बारे में आप क्या-क्या पता कर सकते हो। तो उस एक सिंगल पार्टिकल के बारे में मैं पता कर पाऊंगा, पहली बात उसका शेप एंड साइज। पहला जो प्रॉपर्टी होगा Soil ग्रेन प्रॉपर्टी में, that is the shape and size. और दूसरी चीज जो मैं पता कर पाऊंगा that is the specific gravity. The second one will be the specific gravity. भाई एक सिंगल पार्टिकल का इसके अलावा क्या पता कर सकते हो आप? मैं पूरे Soil मास की बात ही नहीं कर रहा हूं, मैं तो उस पूरे Soil मास में से एक पार्टिकल निकाल रहा हूं, एक छोटा सा पार्टिकल है, उस पार्टिकल का क्या पता कर पाओगे आप ज्यादा से ज्यादा? उसका शेप एंड साइज और उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी। तो ये दो प्रॉपर्टीज जो आपको यहां पर दिख रही हैं, these two properties are the Soil grain properties, जो कि Index Properties का ही हिस्सा बनेंगी। एक एक करके हम इनको समझेंगे डिटेल में कि Soil शेप एंड साइज क्या होता है, स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑलरेडी हम पढ़ ही चुके हैं, एक थोड़ा सा ओवरव्यू और ले लेंगे। तो इन दो प्रॉपर्टीज को मैं इंक्लूड करूंगा Soil ग्रेन प्रॉपर्टीज में से, ठीक है। अब अगली जो प्रॉपर्टी होती है that is the Soil aggregate property. Soil aggregate properties.
अब Soil एग्रीगेट प्रॉपर्टीज का क्या मतलब है? तो Soil एग्रीगेट प्रॉपर्टीज मतलब पूरे के पूरे Soil मास की प्रॉपर्टी। एक सिंगल पार्टिकल की बात नहीं कर रहा हूं अब, अब बहुत सारे पार्टिकल इकट्ठे हो चुके हैं और एक Soil मास आपके पास तैयार हो चुका है। उन छोटे-छोटे पार्टिकल्स के बीच में वॉइड्स भी आ चुका होगा, अब उस वॉइड्स में हवा पानी भी आ चुका होगा। तो अब आपके पास एक जो इंटायर Soil मास है, उस इंटायर Soil मास की कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज होंगी, उनको मैं Soil एग्रीगेट प्रॉपर्टीज में रखूंगा। तो Soil aggregate properties are the properties of, these are the properties of entire Soil mass. पूरे के पूरे Soil मास की जो प्रॉपर्टीज होंगी उसको मैं Soil एग्रीगेट प्रॉपर्टीज में इंक्लूड करूंगा। अब कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज होंगी भैया पूरे Soil मास की, तो चलिए जरा लिस्ट बनाते हैं। सबसे पहली प्रॉपर्टी जो मैं यहां पर देखूंगा वो रहेगी आपकी डेंसिटी इंडेक्स। सबसे पहली प्रॉपर्टी जो रहेगी that will be density index of the Soil. क्या होता है, कैसे कैलकुलेट की जाता है, सब देखेंगे हम। दूसरी प्रॉपर्टी होगी सेंसिटिविटी ऑफ the Soil. क्या होता है, कैसे कैलकुलेट करते हैं, सब बात करेंगे। तीसरा होगा आपका एक्टिविटी ऑफ the Soil. चौथी बात करेंगे हम थिक्सोट्रॉपी की। नेक्स्ट बात करेंगे कंसिस्टेंसी लिमिट्स की। ये कुछ प्रॉपर्टीज हैं जिनको मैं Soil एग्रीगेट प्रॉपर्टीज में रखता हूं। इसके अलावा भी कुछ और प्रॉपर्टीज होती हैं, जैसे यहीं पर मैं आपका लिस्ट कंटिन्यू करता हूं। नेक्स्ट होती है आपकी shear strength of the Soil, फिर आपका होता है परमिएबिलिटी, वॉइड रेशो, पोरोसिटी। ये सारी आपकी Soil एग्रीगेट प्रॉपर्टीज होती हैं, क्योंकि इन प्रॉपर्टीज को यूज करके मैं मेरी Soil को क्लासिफाई कर सकता हूं। कैसे करूंगा Soil को क्लासिफाई, ये तो बात की बात है, लेकिन ये प्रॉपर्टीज ऐसी प्रॉपर्टीज हैं जिनको यूज करके मैं Soil को अलग-अलग तरीके से क्लासिफाई कर पाऊंगा। अब इन प्रॉपर्टीज, ये जो नौ प्रॉपर्टीज आपके सामने लिखी हुई हैं, इन प्रॉपर्टीज में से जरा ध्यान दीजिएगा। वॉइड रेशो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, वॉइड रेशो हमको यहां पर डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। We have already discuss the meaning, the concept of void ratio.
पोरोसिटी हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, वॉइड रेशियो और पोरोसिटी दोनों हमने डिटेल में डिस्कस कर रखा है। तो ये दो प्रॉपर्टीज यहां पर फिलहाल में हम स्टडी नहीं करेंगे क्योंकि फेज रिलेशनशिप में ऑलरेडी हम वॉइड रेशियो और पोरोसिटी देख चुके हैं। इसके ऊपर आइए तो शियर स्ट्रेंथ और परमिएबिलिटी, ये Index Properties हैं, लेकिन इन Index Properties को मैं यहां पर नहीं पढ़ूंगा। क्यों? उसका रीजन यह है कि शियर स्ट्रेंथ कोई ऐसी प्रॉपर्टी नहीं है जिसको दो लाइन की डेफिनेशन में हम खत्म कर लें। शियर स्ट्रेंथ तो एक अलग चैप्टर ही है आपकी Soil Mechanics में। आपको याद होगा पहले लेक्चर में जब मैंने सिलेबस की बात की थी तो वहां पर एक चैप्टर था Soil में शियर स्ट्रेंथ। तो शियर स्ट्रेंथ हम यहां पर पढ़ेंगे ही नहीं, हम तो इस शियर स्ट्रेंथ को एकदम डिटेल में डिस्कस करेंगे एक अलग चैप्टर के रूप में। ठीक उसी प्रकार परमिएबिलिटी भी एक चैप्टर के रूप में डिस्कस किया जाएगा Soil में। तो शियर स्ट्रेंथ और परमिएबिलिटी इस Index Property नाम के चैप्टर में हम स्टडी नहीं करेंगे क्योंकि ये दो अलग चैप्टर रहेंगे हमारी Soil Mechanics में। तो इन दो को अभी फिलहाल में हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं। हालांकि these are the Index Properties, ये Index Properties ही होती हैं, लेकिन ये प्रॉपर्टीज कोई दो लाइन की डेफिनेशन और एक फॉर्मूला नहीं है। इन प्रॉपर्टीज एक पूरे चैप्टर के रूप में इन प्रॉपर्टीज को हम पढ़ेंगे। तो शियर स्ट्रेंथ और permeability will be discussed later in different chapters, अलग चैप्टर के रूप में पढ़ेंगे। अब मेरे पास बच रही हैं ये पांच properties, density index of the soil, sensitivity, activity, thixotropy और consistency limits of the soil. इन पांच प्रॉपर्टीज को मैं Soil aggregate properties में पढ़ूंगा और इस शेप एंड साइज और स्पेसिफिक ग्रेविटी को Soil ग्रेन प्रॉपर्टीज में पढ़ूंगा। तो टोटल मेरे को सात प्रॉपर्टीज पढ़नी है यहां पर Index Properties के टाइप में। शेप एंड साइज की बात होगी, स्पेसिफिक ग्रेविटी, हालांकि स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या होता है, कैसे कैलकुलेट किया जाता है, सब पढ़ चुके हैं हम स्पेसिफिक ग्रेविटी के बारे में, तो स्पेसिफिक ग्रेविटी भी यहां पर डिस्कस नहीं करेंगे। तो हमारे लिए इस Index Properties में जो पढ़ने वाली चीजें हैं वो क्या-क्या है, हम शेप एंड साइज की बात करेंगे। शेप एंड साइज के बाद हम बात करेंगे डेंसिटी इंडेक्स की, सेंसिटिविटी की, एक्टिविटी की, थिक्सोट्रॉपी की और consistency limits of the soil की। तो पांच प्रॉपर्टीज Soil एग्रीगेट की और एक प्रॉपर्टी Soil ग्रेन की। तो टोटल मिला के पांच प्लस एक छह प्रॉपर्टीज का डिस्कशन हमारा इस चैप्टर में Index Properties में होगा। आई होप ये बात क्लियर हुई कि Index Properties एक्चुअल में है क्या। तो Index Properties वो प्रॉपर्टीज होंगी जिनके बेस पर मैं Soil को क्लासिफाई कर सकता हूं, और Soil का क्लासिफिकेशन बात की बात है, Soil का क्लासिफिकेशन हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, लेकिन जिन प्रॉपर्टीज के बेस पर मैं Soil को क्लासिफाई करूंगा आगे जाकर, उन प्रॉपर्टीज को मैं Index Properties का नाम देता हूं। Index Properties दो कैटेगरी में मैंने डिवाइड करी, Soil ग्रेन प्रॉपर्टीज और Soil एग्रीगेट प्रॉपर्टीज। तो फाइनली एक समरी बना लेते हैं, और समरी ये रही कि जिन प्रॉपर्टीज को हम डिस्कस करने वाले हैं वो कौन-कौन सी रहेगी। हम बात करेंगे density index of the soil की। डेंसिटी इंडेक्स क्या होता है, कैसे कैलकुलेट किया जाता है, इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल सारा कुछ आपके लिए डिस्कस होगा। सेकेंड बात हम करेंगे सेंसिटिविटी। तीसरी बात होगी आपकी एक्टिविटी की। नेक्स्ट बात होगी आपकी थिक्सोट्रॉपी की। इसके बाद हम बात करेंगे कंसिस्टेंसी लिमिट्स की। ये जो पांच प्रॉपर्टीज आप देख रहे हो, ये पांच प्रॉपर्टीज मेरी बनी soil aggregate properties. These are the soil aggregate properties. और इसके अलावा मैं Soil grain properties में भी एक प्रॉपर्टी देखूंगा, that is the shape and size. Shape and size. इस प्रॉपर्टी को मैं देखूंगा किस रूप में, Soil grain properties के रूप में। तो ये जो आपकी स्क्रीन पे सामने लिखा हुआ है, this is the introduction related to the index properties of the soil. Soil की कौन-कौन सी Index Properties हमने पढ़नी है वो सारी लिस्ट आपके सामने ये लिखी हुई है। अब इसमें से हम एक-एक करके प्रॉपर्टीज को उठाएंगे और उन प्रॉपर्टीज को डिटेल में डिस्कस करेंगे। इन सारी प्रॉपर्टीज में से न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं, चाहे डेंसिटी इंडेक्स हो, इसका भी न्यूमेरिकल GATE में कई बार पूछा गया है। सेंसिटिविटी, एक्टिविटी से भी न्यूमेरिकल्स आपके पूछे गए हैं। थिक्सोट्रॉपी में कोई फॉर्मूला या कोई, अ, कंसेप्ट नहीं होता है, तो थिक्सोट्रॉपी से कोई न्यूमेरिकल फ्रेम नहीं होता है। कंसिस्टेंसी लिमिट बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑलमोस्ट हर साल कंसिस्टेंसी लिमिट से कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ GATE और ES वाले पूछते रहते हैं। शेप एंड साइज अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें बहुत सारी बातें हम लोग करेंगे शेप एंड साइज पे। तो नेक्स्ट लेक्चर में जब मैं आपसे मिलूंगा तो हम बात करेंगे, एक एक प्रॉपर्टीज को हम डिटेल में उठाएंगे और उनको प्रॉपर्टीज को डिटेल में डिस्कस करना शुरू करेंगे। Thank you.